अस्सलामुअलैकुम, Asim Fabric के यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ जी सब खैरियत से होंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हम एक नए टॉपिक के साथ हाजिर हुए हैं। आपने थंबनेल चेक कर ली होगी कि आज हम करें बात करेंगे वूल शाल के, जेंट्स वूल शाल के मुतल्लिक कि इसमें एक नंबर और जो, जो एक नंबर में और दो, दूसरे दो नंबर है उनमें क्या फ़र्क है। मैं आपके साथ तीन सैंपल शेयर करूँगा, आपको दिखाऊंगा और उनमें फ़र्क बताऊँगा कि क्या क्या फ़र्क है उनमें और आप कैसे चेक कर सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा मैं बताता चलूँ कि मैंने पिछली वीडियो जो है लेडीज़ शॉल के पे बनाई थी और अल्हम्दुलिल्लाह उसका अच्छा रिस्पॉन्स आया। और उसके अलावा आप ही बहुत सी आप हैं जिन्होंने कहा कि हमें एक दें दो दें, तो मैं आपको बताता चलूँ कि मैं जो शाल का वो है अभी होलसेल पे काम नहीं कर रहा कि एक दो शाल नहीं दे सकता आपको, ठीक है। तो इंशाल्लाह मैं उस पर अलग से एक वीडियो बना दूंगा जल्दी, जो है फैसलाबाद की भी और लाहौर की भी शाल पे जो आपको अच्छे रेट पे देंगे, आप उनसे बाय कर सकते हैं, उनका नंबर भी मैं दे दूंगा, ठीक है। और उसके अलावा बताता चलूँ कि कुछ आप मेरी ने कहा है कि हमें जो है ब्राइडल ड्रेस का जो उनकी वीडियो बना दें ताकि हम बाय करना चाहते हैं, शिफॉन पे बना दें, बैम्बर बेस पे बना दें, तो इंशाल्लाह उस पर भी बनाऊंगा, ठीक है। तो जो काफ़ी आप देख सकते हैं कि जो इंस्टाग्राम मेरे आईडी चल रहा है नीचे नेम, उस पर आप जो है कॉन्टैक्ट किया करें, ठीक है। मोस्टली आपने उस पर कॉन्टैक्ट किया, उनको रिप्लाई भी किया है, ठीक है। और उसके अलावा दो तीन भाई हैं जिन्होंने पूछा था कि हमें ये चीज़ कहाँ से मिलेगी फैसलाबाद से, और एक भाई थे जिन्होंने लाहौर के से पूछा था। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं जो भाई भी कॉन्टैक्ट कर रहे हैं मैं उनको रिप्लाई कर रहा हूँ, साथ साथ उनको जितना हो सकता है मैं गाइड कर रहा हूँ, ठीक है। अगर किसी मेरे भाई ने बिज़नेस स्टार्ट करना उसके हवाले से गाइडेंस चाहिए तो इंशाल्लाह मैं उनको भी गाइड करूँगा कि किस तरह से वो अपना जेंट्स का लेडीज़ का जिस तरह का मैचिंग मैचिंग सेंटर बनाना चाहते हैं, हर एक जो है जिस पर भी भाई पूछेंगे उनको अच्छा गाइड करूँगा, ठीक है। इसके अलावा अभी हम आते हैं टाइम वेस्ट किया अपने टॉपिक की तरफ। मैं आपको बताता हूँ कि जो है आप कैसे इसका, तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ तीन सैंपल और उनमें मैं आपको कंपैरिजन करके बताता हूँ कि कैसे आप फ़र्क कर सकते हैं उनमें, ठीक है। तो उसका रेट्स भी आपको बताऊंगा, सुपर होलसेल और रिटेल रेट्स भी बताऊंगा। और मैं फिर बताता चलूँ आपको कि जो मैं आपको रेट्स बता रहा हूँ, ठीक है, आपने किसी भी शॉप पे जाते हैं बाय करने के लिए तो आपने ऐसा नहीं करना है, दुकानदार भाई से ये नहीं कहना कि यार मैंने चीज़ देखी थी ये तो होलसेल पे आपको बारह सौ की मिली है फॉर एग्जांपल, तो ये आप मुझे बारह सौ की दे दें, क्योंकि आपने उनको प्रॉफिट देना है, ठीक है। दस परसेंट उनको ज़्यादा नहीं, उनको दस परसेंट उनका प्रॉफिट दें, ठीक है, जो उनका राइट बनता है, क्योंकि वो दुकान पे बैठे हैं, उनका भी किराया उन्होंने जो है अपने हर एक चीज़ निकाल के फिर आपको जो है अपनी प्रॉफिट भी रखनी होती है, ठीक है। तो अभी मैं आपको चलते हैं अपने जो है सैंपल की तरफ। फर्स्ट पे ये मैं आपको चेक करवा दूँ, ये सैंपल है हमारे पास। तो ये देखें आप, ये थोड़ा सा आप देख सकते हैं कि कैमरे में आपको नज़र आ रहा है कि ये मोटा स्टफ़ है, ठीक है, इसका, और इसके ऊपर लाइनिंग है, ठीक है। वूल शाल हमेशा जो है ब्रीक स्टफ़ में होती है और बिल्कुल लाइट वेट, उसका वज़न जो है ना होने के बराबर होता है। आप जब उसको पकड़ते हैं उसका आप कह लें कि एक पाव या एक पाव से भी कम वज़न होता है जो ओरिजिनल वूल की शाल होती है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा जो है इसका मोटा स्टफ़ है, ये आप देख सकते हैं। और इसका जो धागा है वो भी जल्दी आप ये चेक कीजिएगा, ये टूटता नहीं है, जैसे मर्ज़ी इसको ऐसे आप करते हैं ये टूटेगा नहीं। ये देखें, बिल्कुल। और जो ओरिजिनल होगा उसका ऊन की जो है उसके धागा होता है और वो इजीली टूट जाता है, ठीक है। अभी इसके अलावा मैं आपको एक और सैंपल चेक करवाता हूँ, ये आप सैंपल चेक कीजिएगा। इसका भी धागा आपको चेक करवाऊँगा कि इसका धागा कौन सा है। ये देखें आप, ये इसका बिल्कुल लाइट वेट है। ये भी ओरिजिनल शाल नहीं है, मैं आपको बताता चलूँ। इससे हट के एक शाल आती है, उसका जो मार्केट्स में रेट है वो तकरीबन छः हज़ार पाँच सौ रुपया है, ठीक है। और वो आगे जो सेल होती है आठ नौ हज़ार तक वूल की शाल है जो सेल होती है। मगर जो दुकान इसको भी ओरिजिनल के शाल जो ओरिजिनल कह के सेल कर देते हैं, कुछ दुकानदार भाई हैं वो इसके भी ओरिजिनल कह के सेल करते हैं। तो ये आपको चेक करवाता हूँ, इसके जो बिल्कुल ये आप देख सकते हैं ब्रीक है, ठीक है। ये कन्नी है इसकी ब्रीक है, ये आप देखें बिल्कुल ब्रीक स्टफ़ है इसका। ये अगर आपका इसको धागा तोड़ेंगे तो इजीली टूट जाएगा। ये आपको मैं चेक करवाता हूँ धागा तोड़ के भी, ये देखें आप, ये भी इसका धागा है और ये देखें बिल्कुल ब्रीक स्टफ़ है इसका। ये देखें आप, इसका धागा इतना ब्रीक है कि वो हाथ में भी नहीं आ रहा। ये देखें अभी बिल्कुल ब्रीक धागा है इसका, ये आप देख सकते हैं इजीली टूटता है। ये देखें, ये ऊन का धागा होता है, ये देखें इजीली टूट जाता है, ठीक है। ये ओरिजिनल शाल है वूल की। इसका जो मार्केट से रेट है ये कह लें एक आ रही है बत्तीस सौ में, एक पैंतालीस सौ में, ठीक है। इसके अलावा एक आ रही है जो छः हज़ार पाँच सौ रुपये उसका रेट है। ये आपको जो है होल सेल रेट्स पे तीन हज़ार दो सौ के मिलेगी, आके जितना मर्ज़ी आप सेल कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो मैंने पहले आपको दिखाई थी उसका रेट जो है वो तेरह सौ रुपये है। आप देख लें वो तेरह सौ रुपये की शाल है जो जो होलसेल पे आपको मिलती है। और दुकानदार भाई जो वो उसको वो उसी शाल को जो बाईस सौ, पच्चीस सौ, तीन हज़ार में सेल कर देते हैं कि ये ओरिजिनल शाल है। मैं आपको बताता चलूँ कि जो अगर आप ओरिजिनल जो है शाल वो बाई करना चाहते हैं तो आप चेक करें उसका वेट कितना है। आपको बता रहा हूँ कि पाइया एक पाव उसका वेट होगा, इससे ज़्यादा उसका वेट नहीं होगा, ठीक है। हो सकता है कि एक पाव से भी कम वेट में वो आपको ओरिजिनल शाल मिले, ठीक है। जो मैंने आपको फर्स्ट पे दिखाई थी वो तो आप कह लें कि उसका पाव से कई हिस्से आप कह लें कि हाफ के जी उसके बराबर था, ठीक है। तो इसके अलावा आपको ये एक चेक करवाता हूँ, इसके भी जो शाल है ये देखें इसका भी ब्रेक है और ये इसकी जो कन्नी है वो भी ब्रेक है। जिस तरह मैंने आपको पहले दिखाई थी ना ये वाली ओरिजिनल शाल, इसकी आप देख सकते हैं शाइनिंग है और इसकी जो शाइनिंग नहीं है, आप दोनों में कंपैरिजन कर सकते हैं कि किसकी शाइनिंग है और किसकी नहीं। इस पर आप देख सकते हैं पहले से ऐसे लग रहा है जैसे ये डैमेज हुई होती है, यूज़ हुई होती है, इस पर बुरसी है, ठीक है। और ये आप देखें बिल्कुल प्लेन है, शाइनिंग है इस कपड़े की, ठीक है। उसके अलावा इसकी जो कन्नी है वो बिल्कुल ब्रीक है, ठीक है। ये ओरिजिनल की पहचान आपको बता रहा हूँ। और एक आपको और बात बताता चलूँ कि जो मैंने फर्स्ट पे आपको शाल दिखाई थी उसमें ये आप देखें, कैमरा मैन भाई जो पास लेके आएंगे कैमरे को तो मैं आपको दिखाता हूँ कि इस पर ये लाइनिंग है, ये आप देख सकते हैं इस पर लाइनिंग है। ये आप इजीली आपको जो है कपड़े पे जब पकड़ेंगे उसको पता लग जाएगा कि ये इसके ऊपर लाइनिंग है, ठीक है। और जो मैं आपको ओरिजिनल बता रहा हूँ उस पर कोई लाइनिंग नहीं है। मोस्टली जो मैंने देखा है कि जो अगर आप बाई करते हैं तो उस पर लाइनिंग नहीं होती, ठीक है। ये बिल्कुल प्लेन है, कोई इस पर लाइनिंग वगैरह नहीं है, बिल्कुल प्लेन आती है। जो आप तेरह सौ, चौदह सौ, पंद्रह सौ वाली शाल है उस पर आप लाइनिंग होगी जिस तरह इस पर है, ठीक है। ये मैं आपको बात बता रहा हूँ कि ये मुझे तेरह सौ रुपये में होलसेल पे मिली है और मैं इसको जो सेल कर रहा हूँ इसको पंद्रह सौ, सोलह सौ में सेल कर रहा हूँ, ठीक है, अपना प्रॉफिट रख के। और अगर ये चीज़ है जो ओरिजिनल है, ये मुझे तीन हज़ार दो सौ रुपये की मिली है। ये मैं आपको कहूँ कि ये मैं इतने की सेल या दो सौ, इसमें से मैं जो है परसेंटेज के हिसाब से प्रॉफिट रख रहा हूँ। इसमें मुझे तीन हज़ार या दो सौ के पैंतीस सौ, छत्तीस सौ में मैं इसको सेल कर रहा हूँ, ठीक है। अभी मैं इसकी पहचान आपको थोड़ी सी बता दूँ और ये देखें, फर्स्ट में मैं ये आपको शॉल ओपन करके चेक करवाता हूँ। जब फर्स्ट पे मैंने आपको दिखाई थी कि इस पर लाइनिंग होगी, ये देखें, मुझे तो लग रहा है जो इस शॉल का जो वेट है वो हाफ के जी है, जो आधा किलो वेट है इसका जो है, इजीली मुझे लग रहा है इतना वेट इसका होगा, ठीक है। जो ओरिजिनल होगी उसका इसका कह लें कि एक पाव से आपको बताया वो एक पाव से भी कम होगा जो ओरिजिनल वेट होगा जिसका, ठीक है। तो ये देखें आप, इसकी मैं आपको कन्नी भी चेक करवा दूँ कि ये इसकी कन, ये बिल्कुल जो है आप देख सकते हैं कि इसकी शाइनिंग भी नहीं है कपड़े की, बिल्कुल जो आप चेक करते रहे रहा करें कि इस चैनल को आप जो है सब्सक्राइब कर लें। मैं बताता चलूँगा आपको, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली मेरी हर वीडियो आपको मिलती रहे, ठीक है। ये देखें एक इस पर शाइनिंग आप देख सकते हैं, मैंने आपको पहले बताया कि इस पर बिल्कुल शाइनिंग दिया है, लाइनिंग सी है। और ये देखें कपड़े पे चमक भी नहीं है, बुरसी आई हुई है इस पर कोई इतनी ज़्यादा आप कह लेंगे शाइनिंग वगैरह नहीं है, ठीक है। और लाइनिंग है, लाइनिंग जो मोस्टली जो मिलती है वो लाइनिंग वाली शॉल वो आपको तेरह सौ तेरह सौ की रेंज से लेकर पंद्रह सौ की रेंज में मिलेगी, ठीक है। इसके अलावा ये आपको चेक करवा दूँ जो सेकंड नंबर पे है, ये चीज़ है जो आपको चेक करवाने लगा हूँ। इसका वेट कह लें उससे थोड़ा सा कम है, ठीक है। ये देखें, ये मुझे मार्केट से जो मिली है ये पंद्रह सौ पचास रुपये की मिली है, ये वाली जो शॉल है। इस पर भी आप चेक कर सकते हैं, इस पर भी लाइनिंग है, ठीक है। और इस कपड़े की शाइन भी नहीं है, चमक भी नहीं है। ये देखें लाइनिंग आपको इजीली नज़र आ रही है, उस पर ऐसे लग रहा है जैसे ये बुरसी आई होती है, डैमेज पीस है, ठीक है। मगर ये बिल्कुल फ्रेश पीस है, इसकी जो फिनिशिंग ही ऐसी हुई हुई है, ठीक है, कि लाइनिंग सी है। ओरिजिनल शाल, ओरिजिनल शाल जब आप पकड़ेंगे उसको ईजिली आपको पता चलेगा कि ये ओरिजिनल शाल है या फेक है या क्या चीज़ है, ठीक है। इसके अलावा आपको अभी ओरिजिनल शाल में ओपन करके चेक करवाता हूँ, ये देखें आप, ये देखें, इसका भी आपको बताता चलो, इसका भी धागा जो नहीं टूटेगा, ठीक है। इसको मैं आपको चेक करवाता हूँ, ये एक दो इसके, ये देखें आप, इसका भी धागा टूटता नहीं है, ये देखें, जैसे मर्जी इसको करते रहें टूटता नहीं है। जो ओरिजिनल शाल का मैंने आपको बताया इसका धागा जो है इजीली टूट जाता है, ये देखें आप, इसके धागे को पकड़ने की देर है, ये ऊन की ओरिजिनल शाल होती है, पकड़ेंगे आप इसको बाद में, पहले ये टूट जाता है। ये देखें, ये बिल्कुल बारीक धागा है, ऐसे करेंगे टूट जाएगा। ये होता है ऊन की चादर, ये देखें इजीली टूटता है, जहाँ से आप पकड़ेंगे वहीं से टूट जाएगा। ओरिजिनल शाल की पहचान ये है कि वो इजीली टूट जाता है। तो ये अभी आपको शाल ओपन करके चेक करवाता हूँ, ये एक पाव का इसका वेट है, ठीक है। और ये ओरिजिनल शाल है, इसकी आप देखें फिनिशिंग भी जो बहुत प्यारी हुई है, चमक भी है कपड़े की। ये कैमरामैन भाई आपको दिखाएंगे, इसके जो है कपड़े की चमक भी है। ये देखें आप, ये ओरिजिनल शाल है। इसका जो मैं आपको बता रहा हूँ कि ये मुझे तीन हज़ार दो सौ रुपये में मार्केट से मिली है। मैं सेल इसको कर रहा हूँ तीन हज़ार पाँच सौ, पैंतीस सौ, छत्तीस सौ में मैं इसको सेल कर रहा हूँ, ठीक है। तो वूल शाल के मुतल्लिक भी किसी भाई ने जो है पूछना हो किसी भी चीज़ के मुतल्लिक तो इंशाल्लाह मैं बताऊंगा। इसके अलावा ब्राइडल ड्रेस का जो है पूछना हो उसके मैं आपको इंशाल्लाह जल्दी वीडियो बना के आपको बता दूंगा कि आपको इन जो दुकान से जो है बाय कर सकते हैं। इसके अलावा खद्दर टू पीस हर एक चीज़ की मैं वीडियो अलग अलग से बनाऊंगा और आपको बताऊंगा कि ये चीज़ आपको कहाँ से मिलेगी। कि जिसे भी भाई या आप ही ने कॉन्टैक्ट करना हो, ठीक है, मेरा इंस्टाग्राम आईडी नंबर जो है आईडी नेम चल रहा है, उस पर आप राब्ता कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा किसी भी तरह की फैसलाबाद, लाहौर या किसी भी मार्केट्स की आपको कोई भी जो है मालूमात चाहिए हो कि कौन सी चीज़ कहाँ से मिलेगी तो वो भी इंशाल्लाह मैं आपको गाइड कर दूँगा। तो ये मेरा आईडी नेम है इंस्टाग्राम, इस पर राब्ता करें। और आपके लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए दी इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।